11 वोल्ट का लाइन डलिए, बस में टकरा गई है, कितना आदमी मर गई ना।
आपके परिवार के थे लोग?
हाँ, बरती है सब रहना, पूरा नहीं रहना।
उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में बारातियों से भरी बस उस वक्त आग के गोले में तब्दील हो गई जब 11,000 वोल्ट की बिजली के हाई टेंशन तार के चपेट में आ गई। एक और बाराती हंसी खुशी शादी में शामिल होने जा रहे थे तो वहीं लटकते हाई टेंशन की तार ने खुशियों को मातम में बदल दिया। तार की चपेट में आते ही बस धू धू कर जलने लगी, जिसमें अब तक मिली जानकारी के मुताबिक 5 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। वहीं कई लोग हादसे में गंभीर रूप से घायल हैं, जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। वहीं करीब 5 लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं, जिसके बाद मरने वालों की संख्या में और इजाफा हो सकता है। वहीं बस में 30 से ज्यादा यात्री सवार थे। हादसे को अपनी आंखों से देखने वाली एक महिला ने रोते हुए अपना दर्द बयां किया और कहा कि मेरा पूरा परिवार अस्पताल में जिंदगी और मौत से लड़ रहा है।
11 वोल्ट का लाइन डलिए, बस में टकरा गई है, कितना आदमी मर गई ना।
आपके परिवार के थे लोग?
हाँ, बरती है सब रहना, पूरा नहीं रहना।
कहाँ से जा रहे थे लोग?
बारात जा रही वहाँ से खिरिया से।
अच्छा, कितने लोग थे उसमें?
बहुत लोग थे, सास है, अपने बच्चे हैं और ननद थी, बहुत दुल्हन उसमें थी, बहुत लोग थे।
तब वो कितने लोग थे?
पूरी बस भरी थी भैया, हम कितने लोग बताए, हम भी उसी में थे।
उसी में आप भी थी?
मिली जानकारी के मुताबिक बस मऊ के कोपा से बारात लेकर मरदह के महाहर धाम पर आ रही थी। इसी दौरान गांव के पास पहुंचते ही चलती बस हाईटेंशन लाइन से टच हो गई और बस में आग लग गई। किसी को बस से बाहर निकलने का मौका तक नहीं मिला। घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पुलिस प्रशासन पहुंचा। वहीं दर्दनाक हादसे पर एसपी गाजीपुर ओमवीर सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि 5 लोगों की हादसे में मौत की पुष्टि हो चुकी है और कई लोग गंभीर रूप से घायल हैं।
आज एक मऊ जनपद से एक बारात यहाँ महार धाम आ रही थी। वो करीब मंदिर से 200-300 मीटर पहले, क्योंकि मंदिर पे भीड़ भाड़ होने के कारण बाहरी वाहनों का प्रवेश वर्जित था, तो ये बम्बा एक है उसकी पटरी से जा रही थी। इस बम्बे को क्रॉस करते हुए एक हाई टेंशन वायर था, उसकी चपेट में वो बस आ गई, जिससे कि उसमें आगजनी हो गई। मौके पे 5 लोग मृत हो गए हैं और यहाँ से जो अभी तक जानकारी मिली है 10 लोगों को रेफर किया गया था, जो पीएचसी मरधा है, वहाँ से पहले 4, फिर एक और अभी बताया गया है कि 5 लोग जो हैं गंभीर हैं थोड़ा, उनको जिला अस्पताल भेजा गया है और 5 लोग मामूली रूप से घायल हैं, उनका इलाज पीएचसी में चल रहा है।
कितने लोगों की मौत?
5 लोगों की। कुछ लोगों के बारे में ये बताया गया है कि वो वापस अपना मऊ चले गए हैं और वहाँ अगर उनके एक दो के बारे में जानकारी हुई है कि वहाँ किसी अस्पताल में अपना इलाज करा रहे हैं, उसकी जानकारी की जा रही है।
ये बस कहाँ से जा रही थी, कहाँ से आई है?
शादी मऊ में खिरिया गांव से आई थी और यहीं महार धाम पे आ रही थी शादी के लिए।
शादी के लिए लोग आए।
वहीं हादसे का संज्ञान लेने के बाद मुख्यमंत्री yogi adityanath ने मृतकों के परिजनों को 5-5 लाख रुपए और गंभीर घायलों को 50,000, साथ ही निःशुल्क उपचार कराए जाने के निर्देश दिए। लेकिन सवाल यही है कि जिनकी लापरवाही से यह हादसा हुआ, क्या उन पर प्रशासन कोई एक्शन लेगा? ये तो देखने वाली बात होगी। NBT online की रिपोर्ट।